आज स्टडी करेंगे Sulphonation यानी Sulphonation ऑफ Chlorobenzene। जो क्लोरोबेंजीन में Sulphonation होता है उसको हम पढ़ेंगे मैकेनिज्म के साथ, लेकिन उससे पहले बताना चाहता हूँ मेरे चैनल पर पहली बार है, नए हैं तो मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो स्टार्ट करते हैं Sulphonation। Sulphonation ऑफ Chlorobenzene में हम देखेंगे, यहाँ पर हम लेते हैं एक ये क्लोरोबेंजीन, ये आप देख रहे हैं ये है क्लोरोबेंजीन, और Sulphonation के लिए हम लेते हैं कंसंट्रेट H two S O four, है ना, concentrate H two S O four लेंगे तो ये जो प्रोडक्ट देता है ये आर्थो और पैरा पर देगा, है ना, ये हो जाएगा एस ओ थ्री एच, और दूसरा जो प्रोडक्ट होगा हमारा ये आएगा, यहाँ पर आप देखेंगे ये क्लोरीन और ये हो जाएगा एस ओ थ्री एच। तो इसको बोलेंगे, अ, टू क्लोरो सल्फोनिलिक एसिड, है ना, ये हो जाएगा टू क्लोरो सल्फो सल्फोनिलिक, है ना, एसिड होगा। और यहाँ पर ये हो जाएगा वन टू थ्री फोर, तो ये हो जाएगा फोर क्लोरो, है ना, फोर क्लोरो सल्फोनिलिक निलिक एसिड, है ना, यहाँ पर ये बना फोर क्लोरो सल्फोनिलिक एसिड। तो ये, ये इसका मैकेनिज्म अगर हम देखेंगे तो कैसे होगा, और इसको थोड़ा सा हम देखते हैं। यहाँ पर मैकेनिज्म, अ, इसका लेंगे और स्टेप फर्स्ट, स्टेप फर्स्ट में हम क्या करेंगे कि जो concentrate H two S O four है इसे लेते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं ये है concentrate H two S O four, यहाँ पर हमने लिया, यानी concentrate H two S O four लेने का मतलब यह है कि इसका अमाउंट बहुत ज़्यादा रहेगा, कंसंट्रेशन ऑफ एसिडिटी यानी एच टू एस ओ फोर ज़्यादा होगी, है ना। तो जब कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, इसको हीट भी करते हैं तो ये क्या होता है ना कि ये H प्लस दे दे देगा, इसको, इसको H प्लस देगा, तो जैसे एक H प्लस देगा तो ये प्लस हो जाएगा या निगेटिव होगा, और जैसे यहाँ पर ये H प्लस आएगा इस ऑक्सीजन से अटैच होगा तो ये हो जाएगा ओ H, यहाँ है O O O H, और इसके एक इलेक्ट्रॉन के साथ ये H जुड़ेगा तो यहाँ कितने इलेक्ट्रॉन बच जाएंगे, तीन बचेंगे, तो एक क्या हो जाएगा पॉजिटिव नेचर का हो जाएगा, और ये क्या निकला एस ओ फोर नेगेटिव हो जाएगा, है ना, क्या हो जाएगा S O four H negative, क्योंकि H प्लस दे दिया इसने, है ना, तो एस ओ फोर निगेटिव हो जाएगा। इसको हम ऐसे भी दिखा सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं S O O H N O negative, है ना, क्योंकि उसने क्या किया है इलेक्ट्रॉन इसने दे दिया है। तो अब ये जो, ये जो बचा है ना ये पॉजिटिव आ गया है, तो जैसे ही इसको पॉजिटिव आएगा तो ये यहाँ से क्या होगा ब्रेक हो जाएगा यहाँ से, और यहाँ से जब ब्रेक होगा तो ये जो बनाएगा एस टू ओ प्लस, ये एस पर क्या लग जाएगा पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाएगा, S double bond O ओ एच और यहाँ क्या हो जाएगा पॉजिटिव। जब ये एस ओ थ्री और एच हो गया, यहाँ देख रहे हैं एस ओ थ्री एच ही एड होगा, तो ये एज ए इलेक्ट्रोफाइल वर्क करेगा, है ना। क्या वर्क करेगा, एज ए इलेक्ट्रोफाइल। जब एज ए इलेक्ट्रोफाइल वर्क करता है तो इसको देखते हैं, यहाँ पर स्टेप टू में आते हैं, स्टेप टू है ना, स्टेप सेकेंड आते हैं। तो स्टेप सेकेंड में है क्या कि हम लेंगे क्लोरोबेंजीन, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये है क्लोरोबेंजीन, ये क्लोरोबेंजीन है और यहाँ पर ये एच रहेगा और ये पता ही है कि आर्थोपैरा डायरेक्टिंग होता है इलेक्ट्रोफाइल के लिए क्लोरोबेंजीन। यहाँ पर हमने ले लिया S O three H plus, है ना, S O three H plus लिया तो ये अटैक कहाँ करेगा, क्योंकि ये पता है ना कि ये इलेक्ट्रॉन को रिपल्स कर देगा यहाँ पर, तो यहाँ पार्शियल निगेटिव हो जाएगा और यहाँ पर पार्शियल पॉजिटिव जनरेट होगा। जैसे यहाँ पर पार्शियल निगेटिव चार्ज जनरेट होगा तो ये और डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड और यहाँ पर पता है ये हो जाएगा डबल बॉन्ड सी एल और ये हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज और इसके साथ यहाँ निगेटिव चार्ज जनरेट होता है और यहीं पर एड हो जाएगा एस ओ थ्री एच, है ना, वहीं पर एड हो गया एस ओ थ्री एच। उसके बाद क्या होगा आगे स्टेप में देखते हैं, ये अब पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो गया है तो ये, आ, इस, इस पाई इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ अटैक करेगा। जैसे ये पाई इलेक्ट्रॉन को अटैक करेगा यहाँ पार्शियल पॉजिटिव चार्ज जनरेट होगा और जैसे यहाँ पार्शियल पॉजिटिव जनरेट होगा ये पाई इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा, यहाँ हो जाएगा पार्शियल निगेटिव, यहाँ हो जाएगा पार्शियल पॉजिटिव। तो ये हमको मिलेगा, यहाँ पर आप देखेंगे और ये हो जाएगा S O three H H यहाँ पर, और ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा ना, ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो ये हो जाएगा सी एल, यहाँ इलेक्ट्रॉन फिर से जनरेट हो जाएंगे। अब ये निगेटिव और ये पॉजिटिव यहाँ डबल बॉन्ड कर लेगा, यहाँ पॉजिटिव आ चुका है और यहाँ ऑलरेडी डबल बॉन्ड है, यहाँ पर आप देख रहे हैं। उसके बाद फिर यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज जैसे आएगा ये इस पाई इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ अटैक करेगा, यहाँ पार्शियल निगेटिव, यहाँ हो जाएगा पार्शियल पॉजिटिव होगा, और जैसे यहाँ पर आएगा ये पार्शियल पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज तो ये हो जाएगा एस ओ थ्री एच, ये हो गया आपका यहाँ पर एच हो गया, यहाँ पर एच आएगा, यहाँ पर सी एल ऑलरेडी लगा हुआ है इसके साथ और यहाँ डबल बॉन्ड है आप देख रहे हैं, और ये पॉजिटिव और ये निगेटिव जो ये पाई इलेक्ट्रॉन इधर आ रहा है इसकी वजह से यहाँ निगेटिव और ये पॉजिटिव ऑलरेडी है, यहाँ हो जाएगा डबल बॉन्ड और यहाँ जनरेट होगा पॉजिटिव चार्ज। जैसे वहां पर पॉजिटिव चार्ज जनरेट होता है तो यहाँ पर हम स्टेप थर्ड ले लेंगे। ये जो S O H, H S O four negative है ना, क्या है, H S O four negative, H S O four negative है, ये यहाँ से एच को ले लेगा, है ना, तो एच किस रूप में जाएगा, एज ए पॉजिटिव चार्ज के रूप में जाएगा यहाँ से। तो जैसे पॉजिटिव चार्ज के रूप में जाएगा तो यहाँ पर और डबल बॉन्ड है, यहाँ पर भी डबल बॉन्ड है, यहाँ सी एल है और ये एस ओ थ्री एच और ये जो H plus के रूप में जाएगा तो यहाँ हो जाएगा निगेटिव और ये पॉजिटिव ऑलरेडी है, यहाँ हो जाएगा डबल बॉन्ड। तो इस तरीके से हमको मिलेगा ये प्रोडक्ट आर्थो पोजीशन पर मिलेगा, है ना। क्या मिलेगा? आर्थो पोजीशन पे हमको प्रोडक्ट मिलेगा। आप देख रहे हैं यहाँ पर, है ना, आर्थो पर ये प्रोडक्ट मिलेगा आपका, है ना। और H S O four negative यहाँ से एच लेकर क्या बना लेगा, H two S O four. तो सेम कंडीशन आप ले सकते हैं यहाँ पर भी पैरा वाले प्रोडक्ट पर भी, क्योंकि जो पैरा होगा ना मेजर प्रोडक्ट होगा। यहाँ पर जो इलेक्ट्रोफाइल एस ओ थ्री ये जनरेट हो रहा है ना, ये वाला S O three H plus generate हो रहा है इलेक्ट्रोफाइल, जिसे हम सल्फोनिक एसिड बोलते हैं, सल्फोनिक आयन है वो पॉजिटिव आयन। इसके वजह से क्या होता है ना कि ये आ, एक लार्ज हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रोफाइल है, लार्ज साइज का इलेक्ट्रोफाइल है, जो एडजस्टमेंट कहाँ करेगा, पैरा पोजीशन पर ही करेगा। इसलिए जो पैरा का कंपाउंड होगा वो क्या होगा, मेजर कंपाउंड होगा, मेजर प्रोडक्ट होगा।